हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Xmarty Knowledge पे। आज की इस video में हम बात करेंगे टेंथ क्लास hindi के chapter 4, जिसका नाम है nakhun kyo badhte hai, के सारे यथासंभव objectives के बारे में। इससे प्रीवियस video में हमने पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 के सारे objectives को देख लिया था। अगर आप video नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, bihar board के सिलेबस के अनुसार आपके प्रत्येक सब्जेक्ट में 50% objective है, इसलिए आपको एग्जाम में अच्छे मार्क लाने के लिए आपका मैक्सिमम objective सही होना जरूरी है। तो इस video में हम बात करेंगे chapter 4, जिसका नाम है nakhun kyo badhte hai, के सारे objectives के बारे में। तो video को लास्ट तक जरूर देखिए और video को स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि bihar board से जुड़ी हर एक अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि चैप्टर का नाम आप यहाँ देख सकते हैं, nakhun kyo badhte hai। तो चलिए हम देख लेते हैं पहला objective। पहला objective है nakhun kyo badhte hai के निबंधकार कौन है, यानी nakhun kyo badhte hai जो निबंध है उसे कौन लिखे थे। गुलाब राय, शांतिप्रिय द्विवेदी, प्रताप नारायण मिश्र या फिर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, तो यानी कि डी नंबर। चलिए हम अगला objective देख लेते हैं। नेक्स्ट objective है द्विवेदी जी ने निर्लज्ज अपराधी किसे कहा है? नाखून को, चोर को, डाकू को या फिर बदमाश को। तो द्विवेदी जी ने नाखून को निर्लज्ज अपराधी कहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, नाखून को। ठीक है, तो चलिए हम अगला objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है कामसूत्र किसकी रचना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी की, पतंजलि की, वात्स्यायन की या फिर रामानु आचार्य की। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, वात्स्यायन की। ठीक है, तो कामसूत्र किसकी रचना है? वात्स्यायन की। चलिए हम अगला objective देख लेते हैं। नेक्स्ट objective है सिकथक का अर्थ क्या होता है? साबुन, मुहावर, दर्पण या फिर मोम। तो सिकथक का अर्थ होता है मोम, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, मोम। ठीक है, तो चलिए हम अगला objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है महाभारत क्या है? उपन्यास, कहानी, शास्त्र, पुराण। तो महाभारत एक पुराण है, इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, पुराण। ठीक है, तो चलिए अगला objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते हैं? गौड़ देश के, कैकेय देश के, वाहिक देश के या फिर गांधार देश के। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, गौड़ देश। यानी गौड़ देश के जो लोग हैं वो बड़ा बड़ा नाखून रखना पसंद करते हैं। नख मतलब होता है नाखून, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, गौड़ देश। तो चलिए अगला objective देख लेते हैं।
नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, कौन छोटे नखों को पसंद करते हैं? दाक्षिणात्य, पर्वतीय, मालव या फिर मध्य देशीय। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर दाक्षिणात्य। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। चलिए हम अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ? 1905 ईस्वी में, 1907 ईस्वी में, 1909 ईस्वी में या फिर 1911 ईस्वी में। तो इससे पहले की वीडियो में भी मैंने बताया था कि ईस्वी वाले जितने भी Question होते हैं उससे आप लोग जरूर याद रखिए, खास करके जन्म मृत्यु वाला। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर 1907 ईस्वी। ठीक है, तो चलिए हम अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कहाँ हुआ था? समस्तीपुर बिहार में, बलिया बिहार में, बलिया उत्तर प्रदेश में, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में। तो इस ऑब्जेक्टिव को बहुत लोग गलत मारते हैं, यानी समस्तीपुर बिहार मार देते हैं बहुत से स्टूडेंट। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, जैसा कि आप कहानी पढ़े होंगे तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर बलिया उत्तर प्रदेश। ठीक है, यानी हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म हुआ था बलिया उत्तर प्रदेश में। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, कौन मनुष्य का आदर्श नहीं बन सकता है? शेर, बंदरिया, भालू, हाथी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर बंदरिया, यानी मनुष्य का आदर्श बंदरिया नहीं बन सकती है। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, देवताओं का राजा से संबोधित किया जाता है, यानी किन्हें देवताओं का राजा कहा जाता है। तो आप लोग ये पहले से जानते होंगे, महादेव, विष्णु, इंद्र या फिर ब्रह्मा। तो देवताओं का राजा इंद्र को बोला जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर इंद्र। ठीक है, तो चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, नख किसका प्रतीक है? तो ये तो कहानी की शुरुआत में ही दिया गया है। तो मानवता का, पशुता का या फिर ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो नख, नख मतलब होता है नाखून, जैसा कि मैंने ऊपर ही बताया था। तो नाखून जो है पशुता का प्रतीक है, पशुता मतलब होता है जानवर। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। ये भी vvi objective है, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, पृथ्वीराज रासो किनका संपादन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, मैक्स मूलर, सुमित्रानंद पंत या फिर नलिन विरोचन शर्मा। तो पृथ्वीराज रासो जो है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी की संपादन है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, काशी हिंदू विश्वविद्यालय से हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कौन सी उपाधि दी गई? पद्म भूषण, अशोक चक्र, विजय चक्र या फिर ज्योतिषाचार्य। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर ज्योतिषाचार्य, यानी कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय से हजारी प्रसाद द्विवेदी को ज्योतिषाचार्य की उपाधि दी गई। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर ज्योतिषाचार्य। ठीक है, नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है हजारी प्रसाद द्विवेदी कब पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया? यानी हजारी प्रसाद द्विवेदी को कब पद्म भूषण दिया गया? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में, यानी कि बी नंबर। तो चलिए हम नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। अगला ऑब्जेक्टिव पढ़ने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आप इस video को लाइक नहीं किए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए हम अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है अशोक के फूल की रचना है दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर गुणाकर मूले। तो इसका आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी, यानी अशोक के फूल किनकी रचना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी की। ठीक है, तो चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है हजारी प्रसाद द्विवेदी की मृत्यु कब और कहाँ हुई थी? उन्नीस सौ उनासी दिल्ली, उन्नीस सौ चौरासी अजमेर, उन्नीस सौ नवासी उत्तर प्रदेश, उन्नीस सौ चौरानवे कानपुर। तो दिल्ली में उनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर उन्नीस सौ उनासी दिल्ली। चलिए हम नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है नाखून का इतिहास किस पुस्तक में मिलता है? कामसूत्र में, मेघदूत में, महाभाष्य में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो नाखून का इतिहास मिलता है कामसूत्र पुस्तक में। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर कामसूत्र। ठीक है, ये भी अच्छा ऑब्जेक्टिव है, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने डी लिट की उपाधि किस विद्यालय से प्राप्त की? मगध विश्वविद्यालय से, लखनऊ विश्वविद्यालय से, चंडीगढ़ विश्वविद्यालय से या फिर काशी हिंदू विश्वविद्यालय से। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर लखनऊ विश्वविद्यालय से, यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने डी लिट की उपाधि लखनऊ विश्वविद्यालय से प्राप्त की थी। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव एक कहानी में चंद्रकार, त्रिकोण, दंतुल वर्तुलकार आकृतियों का संबंध मानव के किस अंग से की गई है? जैसा कि चैप्टर का नाम ही है nakhun kyo badhte hai, तो इसका सिंपल आंसर हो जाएगा ए नंबर नख, यानी कि नाखून से। ठीक है, चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है अलवक्त का अर्थ है तेल, आलता, हल्दी, साबुन। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर आलता, यानी आलता आप लोग समझते होंगे, नेल पॉलिश जिसे बोलते हैं। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है द्विवेदी जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना पे मिला था? अशोक के फूल पे, आलोक पर्व पे या फिर अनामदास को पोथा पे या फिर कल्पलता पे। तो द्विवेदी जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था आलोक के पर्व पे, यानी कि बी नंबर आलोक के पर्व। ठीक है, उनकी रचना का नाम है आलोक पर्व।
चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था दांत, नाखून, पैर, पत्थर के औजार। तो पुराने ज़माने के जो लोग थे उनके मुख्य हथियार थे नाखून, ठीक है, इसलिए वो नाखून कभी भी काटते नहीं थे। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, नाखून। ठीक है, चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, आर्यों के पास था लोहे का अस्त्र, घोड़े, मिट्टी का घर या इनमें से सभी। तो आर्यों के पास इनमें से सभी चीज़ था, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, इनमें से सभी। ठीक है, चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते, ऐसा किसने कहा था? यानी ये किसकी कथन है ये पूछा जा रहा है। पतंजलि ने, कालिदास ने, वात्स्यायन ने या फिर कबीर ने। तो सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते, ये कालिदास का कथन है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, कालिदास। ठीक है, चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, नखदर मनुष्य आज किस पे भरोसा कर रहा है? बंदूक पे, लाठी पे, एटम बम पे या फिर लोहे के विभिन्न हथियार पर। नखधर यानी कि नाखून वाले मनुष्य, यानी हम सभी के पास नाखून है, यानी आज के जो लोग हैं वो किस पे भरोसा कर रहे हैं। जैसा कि ऊपर आपको बताया गया कि पुराने ज़माने के जो लोग थे उनके मुख्य हथियार नाखून थे, तो आज के लोग जो भरोसा कर रहे हैं वो है एटम बम। इसका आंसर हो जाएगा एटम बम पर, यानी कि सी नंबर। ये भी vvi objective है, इसको आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। अगला ऑब्जेक्टिव है, मनुष्य की मनुष्यता यही है कि वो सबसे दुख सुख की सहानुभूति के साथ देखता है, ये तथ्य किसका है, यानी ये किसने कहा था। इसका आंसर हो जाएगा गौतम बुद्ध, यानी कि ये वाक्य गौतम बुद्ध ने कहा था। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, nakhun kyo badhte hai के निबंधकार कौन है? ये ऊपर भी आपको दिया गया था, गुलाब राय, शांतिप्रिय द्विवेदी, प्रताप नारायण मिश्र या फिर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इसका आंसर हो जाएगा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, यानी कि डी नंबर। ठीक है, चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने साहित्य की किस विद्या में लेखन नहीं है? आलोचना, उपन्यास, कहानी, निबंध। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के साहित्य जो है उनकी विद्या का कहानी में कहीं लेखन नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। तो चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? अशोक के फूल, माटी के मूर्तें, बाणभट्ट की आत्मकथा, हिंदी साहित्य का आदिकाल। तो अशोक के फूल तो उनके द्वारा लिखा गया है, बाणभट्ट की आत्मकथा ये भी उनके द्वारा लिखा गया है, हिंदी साहित्य की आदिकाल ये भी उनके द्वारा लिखा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा माटी की मूर्ति, तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, यानी कि माटी की मूर्ति जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा नहीं लिखा गया है। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। हिरोशिमा कहाँ है?
चीन में, जर्मनी में, नेपाल में, जापान में। तो जैसा कि आप हिस्ट्री में भी पढ़े होंगे, हिरोशिमा कहाँ पे है? जापान में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, जापान। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, कौन छोटे नखों को पसंद करते हैं? दाक्षिणात्य, पौर्वात्य, मालव, मध्य देशीय। तो ये मैंने ऊपर भी बताया था, इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, दाक्षिणात्य। ठीक है, चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट है, नाखून क्यों बढ़ते हैं किस प्रकार का निबंध है? ललित, भावनात्मक, विवेचनात्मक या फिर विवरणात्मक। तो ये हो जाएगा ललित, यानी कि नाखून क्यों बढ़ते हैं ललित निबंध है। तो यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, ललित। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, दधीची की हड्डी से क्या बना था? तो दधीची एक ऋषि का नाम है, उनके हड्डी से, ठीक है, उनके हड्डी से बना था इंद्र भगवान के वज्र, यानी इंद्र के हाथ में वज्र होता है तो उनके हड्डी से, यानी कि दधीची ऋषि के हड्डी से इंद्र का वज्र बना था। इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, इंद्र का वज्र। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किसके जीवंत प्रतीक है? मनुष्यता के, सभ्यता के, पाशवी वृत्ति के या फिर सौंदर्य के। तो इसका आंसर हो जाएगा पाशवी वृत्ति के, ठीक है, यानी कि पशुता के। चलिए अगला ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। नेक्स्ट और लास्ट ऑब्जेक्टिव हमारा, सहजात वृत्तियाँ किसे कहते हैं? अस्त्रों के संचयन को, अनजान स्मृतियों को, या फिर स्व के बंधन को, या फिर उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, अनजान स्मृतियों को। आई होप आपको सारे ऑब्जेक्टिव समझ में आ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक न्यू वीडियो में। धन्यवाद।